Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे Reliance Industries लिमिटेड के एनालिसिस करेंगे। एंड इस वीडियो में देखेंगे आने वाले नेक्स्ट वीक में प्लस मंडे को जब मार्केट ओपन होगा तो किस तरीके से अपना प्राइस एक्शन पैटर्न दिखाएगा और इसके इंपॉर्टेंट लेवल्स कैसे रहने वाले हैं। तो अभी जिस हिसाब से यहाँ पे प्राइस एक्शन पैटर्न बना है, अगर आपने कल की वीडियो देखी होगी तो हम लोगों ने कल क्लियरली मेंशन किया था कि अगर गैप डाउन ओपन होता है तो यहाँ पे एक इनसाइड कैंडल, हॉल्ट कैंडल देखने को मिल सकता है। एंड इसके पीछे का रीज़न था यहाँ पे एक ज़्यादा फॉल होना एंड उसके बाद एक तुरंत रिकवरी देना, ठीक है। प्लस अगर इस तरीके का ग्रीन कैंडल है और इनसाइड कैंडल यहाँ पे गैप डाउन ओपन होता है तो इनसाइड कैंडल बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं, राइट। अब नेक्स्ट वीक में इस शेयर में क्या होगा अगर हम लोग देखेंगे तो नेक्स्ट वीक के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, वीकली टाइम फ्रेम पे चलना पड़ेगा। वीकली टाइम फ्रेम के पहले देख लेते हैं मंथली टाइम फ्रेम पे किस तरह की कैंडल की फॉर्मेशन हो रही है। तो मंथली टाइम फ्रेम पे जब हम इसको देखते हैं तो मंथली टाइम फ्रेम पे आ, इस ब्रेकआउट के बाद, ठीक है, यहाँ से ये वाला लेवल है लगभग लगभग इन कैंडल्स का हाई अगर देखेंगे 2860 का आसपास, उस लेवल से इस कैंडल पे इसने रिवर्सल लिया है। और अभी यहाँ पे जो कैंडल फॉर्म हो रहा है कहीं ना कहीं ओपनिंग के बाद ये इस तरीके से एक हॉल टाइप कैंडल यहाँ पे शो हो रहा है मंथली टाइम फ्रेम पे, जो जिस तरीके से फॉल हो रहा है, ठीक है। तो मैंने आपको एक चीज़ क्लियर बताई थी कि अगर ये जो इस मंथ का कैंडल है, ठीक है, अभी 17 डेज़ इस मंथ में बाकी हैं, तो हो सकता है इस मंथ में 12-13 यहाँ पे ट्रेडिंग सेशन बाकी हों। तो अगर यहाँ पे हम लोगों को यहाँ पे इन पॉइंट्स को, इनके हाई को इस तरीके से ट्रेंड लाइन बना देते हैं और कहीं ना कहीं ये जो इस मंथ का कैंडल है ये अपना हाई ब्रेक करता है इस मंथ में, तो चांस है कि फिर ये और ऊपर की ओर थर्टी वन हंड्रेड इन लेवल्स को दिखाएगा, ठीक है। बशर्ते यहाँ पे जो इस कैंडल के साथ साथ ये कैंडल का हाई है, ठीक है, ये थ्री थाउजेंड एटी ये ब्रेकआउट हो जाए तो हम लोग को ये ऑल टाइम हाई वाला जो लेवल है ये देखने को मिल सकता है इसी मंथ में, ठीक है। पहला केस ये बन सकता है। दूसरा केस बन सकता है कि ये जो जिस तरीके से कैंडल फॉर्म हो रहा है, पहले स्टार्टिंग यहाँ से होता है, थोड़ा ऊपर ट्राई करके फिर नीचे चला जाता है और फिर नीचे से इन्हीं पॉइंट से कहीं ना कहीं ये सपोर्ट लेके फिर से ऊपर जाने की कोशिश करता है। तो ये सारी पॉइंट शो कर रहे हैं कि ये अपने आप को इन पॉइंट्स के आसपास क्या कर रहा है, होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। तो अगर ये यहाँ पे फिर से एक इनडिसिसिव कैंडल बना देता है, जैसा ये कैंडल था वैसा ही अगर कैंडल बन जाता है, ठीक है, तो हो सकता है उसके आने वाले नेक्स्ट मंथ पे हम लोग को एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिले। अभी हम लोग वीकली टाइम फ्रेम पे आ गए हैं एंड वीकली टाइम फ्रेम पे देखेंगे एक अच्छे फॉल के बाद ये यहाँ पे इस तरीके से गया। मैंने आपको क्लियरली बोला था, ठीक है, कि अगर यहाँ पे डब्लू टाइप पैटर्न अगर हम लोग को मिल जाता है तब जाके इस पॉइंट पे हम लोग को कहीं ना कहीं एंटर होने के बारे में सोचना चाहिए, अदरवाइज़ यहाँ पे इसको थोड़ा सा नेगलेक्ट करना चाहिए और जब यहाँ पे इस रेंज का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होगा तब हम इसके बारे में सोचेंगे, ठीक है। अभी ये इसी तरीके से एक प्राइस एक्शन पैटर्न बनाने की कोशिश कर रहा है, ऊपर जाएगा या नहीं ये हमको नहीं पता है। क्यों? क्योंकि अगर आप यहाँ पे चेक करेंगे तो इसका ये जो सपोर्ट है टेक्निकली यहाँ पे इस तरीके से ये गया और यहाँ से पूरा का पूरा इसने लूज़ कर दिया। फिर से अगर ये इस तरीके से जाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, लेकिन इसके पहले ही कहीं ना कहीं यहाँ, यहाँ पे ऊपर गया है, ऊपर नो डाउट यहाँ पे एक हॉल टाइप कैंडल बनाया है, लेकिन नेक्स्ट वीक में अगर इसको ब्रेक कर देता है तो यहाँ पे ये थोड़ा सा लगभग लगभग 2997 मतलब 2800 के आसपास आने की पूरी कोशिश करेगा। क्यों? क्योंकि इसके पहले कोई सपोर्ट है नहीं हमारे पास, एंड जो सपोर्ट है वो 2842 और 2800 के आसपास है। तो इस लेवल से फिर से बाइंग, मतलब ये वाली सिचुएशन ये जो बन रही है, ये लेवल वाली, इस लेवल पे फिर से ये बनने की कोशिश होगी। तो हम लोग क्या कर सकते हैं ऐसे सिचुएशन में, हम लोग यहाँ से इन दोनों तीनों पॉइंट को मैच करके रख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर हम दोनों, हम लोग इस पॉइंट को मैच करके यहाँ पे रख लेते हैं, अब यहाँ से जाके ऊपर से आके फिर से ब्रेकडाउन भी करता है, इस पॉइंट पे आता है तो फिर ट्रेंड लाइन को एक्सटेंड करना रहेगा। जब ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन होगा तब हमको पता चलेगा कि यहाँ से जो एक ट्रेडिंग सेशन स्टार्ट हुआ है, ठीक है, यहाँ से एक ट्रेडिंग सेशन जो स्टार्ट हुआ है, ये कहीं ना कहीं ट्रेंड लाइन को जब ब्रेक करेगा तो हम लोग को एक रिवर्सल देखने को मिलेगा और ऊपर की ओर हम लोग कुछ प्लानिंग कर सकते हैं। अभी हम लोग को थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, क्योंकि अगर वीकली टाइम फ्रेम पे, डेली टाइम फ्रेम पे हम जाएंगे तो डेली टाइम फ्रेम पे एक रिवर्सल हम लोग को यहाँ पे नज़र आ रहा है, राइट। यहाँ पे 2880 के आसपास हम लोग को रिवर्सल नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे आज के दिन परफेक्ट एक इनसाइड कैंडल बना है, ठीक है, परफेक्ट इनसाइड कैंडल बना है तो मतलब इसका ब्रेकआउट होता है तो हम लोग को कुछ नहीं तो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड तक का एक हाई देखने को मिलेगा। कितना? हम लोग को 3000 तक एक हाई देखने को मिलेगा। तो इसके बाद अभी देखेंगे आप, ठीक है, तो और ये नीचे आने की अगर कोशिश करता है तो नीचे अगर आप देखेंगे तो नीचे हमारे पास सपोर्ट है। कौन सा सपोर्ट है? ये यहाँ पे इस तरीके का 2926 वाला सपोर्ट है। अगर ये नीचे आता है तो नीचे फिर से इस तरीके से निकलता है, ठीक है, तो हमारी जो ट्रेंड लाइन है इस तरीके से आ जाएगी, ठीक है। तो और यहाँ पे जैसे ही ब्रेकआउट होगा ये सीधे ट्रेंड लाइन के आसपास भागेगा। ट्रेंड लाइन के आसपास भागने के बाद 3000 का लेवल इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि इसके पास पहले एक सपोर्ट हुआ करता था, अभी एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। फर्स्ट टाइम इसके बाद आएगा, इतना नीचे गिरने के बाद यहाँ पे अगेन ही नीचे आएगा, एंड उसके बाद जब ये 3000 का ब्रेकआउट देगा, इट मीन्स कि यहाँ पे इस तरीके से प्राइस एक्शन पैटर्न बना है, कहीं ना कहीं यहाँ पर higher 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 high higher low वाला फॉर्मेशन स्टार्ट कर रहा हूँ। और यहाँ से थोड़ा 3081 और ये लेवल हम लोग को दिखा सकता है। जैसे हम लोग नीचे की बात कर रहे थे, यहाँ पे बड़ा एक ग्रीन कैंडल बना है, ठीक है, लेकिन अगर इस ग्रीन कैंडल का कहीं ना कहीं ब्रेकडाउन होता है तो ये जो बायर्स बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ एंटर हुए हैं, ठीक है, और कहीं ना कहीं ये लूज करेंगे। इस ऐसे सिचुएशन में हम लोग को नीचे वाले 2800 लेवल के आने की जो प्रोबेबिलिटी है वो बढ़ जाती है।
फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे चलते हैं और हम लोग यहाँ देखते हैं कि किस तरीके से हम लोग इसको मंडे को किस तरीके से प्राइस एक्शन पैटर्न ये बनाएगा, ठीक है। तो अगर आप इसको मंडे के लिए देखेंगे तो यहाँ पे ये लेवल के आसपास इसने आज सपोर्ट लिया है, ठीक है। तो हम लोगों ने कल डिस्कस किया था कि अगर ये ऊपर से गिरेगा भी तो इन्हीं लेवल्स के आसपास सपोर्ट ले लेगा, ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा। और ऊपर की ओर हमारे पास जो स्विंग है फ़िलहाल वो थर्टी नाइन हंड्रेड सेवेंटी टू पे है। तो यहाँ पे ये अगर इस तरीके से अगर वन वे डायरेक्शन में जाएगा तो यहाँ से रेजिस्टेंस आज मिल जाएगा और ये इस तरीके से थोड़ा नीचे आके फिर से ब्रेक करने की कोशिश करेगा। लेकिन अगर ये यहाँ जाता है और यहीं पे दो तीन कैंडल इस तरीके से टाइम स्पेंड करता है इस तरीके से, ठीक है ना, उसके बाद ब्रेकआउट देता है, तो हम लोग इसका वन इस टू वन ऊपर की ओर प्लॉट कर लेंगे एंड वो लगभग लगभग हमारे लिए होगा ट्वेंटी नाइन हंड्रेड नाइन्टी के आसपास का। एंड नीचे की बात करेंगे, अगर नीचे इसको अपने स्विंग को twenty nine hundred thirty nine के लेवल को ब्रेक डाउन करता है तो हम लोग कुछ नहीं तो ट्वेंटी नाइन हंड्रेड ट्वेंटी तक का एक लेवल नीचे की ओर देख सकते हैं। तो रिलायंस में हम लोग को थोड़ा सा इस तरीके से प्राइस एक्शन पैटर्न देखने को मिल सकता है। शॉर्ट टर्म में हो सकता है ये ऊपर थ्री थाउजेंड फिफ्टी के आसपास जाने की कोशिश कर रहा हो, क्योंकि इस तरह के चैनल पैटर्न में है। तो जैसे ही लेवल ब्रेक करेगा, ऑलरेडी ये फोर्टी थर्टी परसेंट वाला जो लेवल है जो इसका फॉल हुआ है ब्रेक करेगा तो चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे थ्री थाउजेंड फिफ्टी के आसपास टच करने के। अब इस, अब ये देखेंगे तो चार पांच बार छः बार इसको ब्रेक करने की कोशिश कर रखा है, तो इस बार आएगा तो इसको ब्रेक करेगा और ये जो गैप है थर्टी वन हंड्रेड वाला ये यहाँ पे फिल कर सकता है। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, पसंद आई।